Hi friends, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल साहिल एजूकेशन पॉइंट में आपका स्वागत है आज हम लोग बात करेंगे कलास तेंथ का सोसल साइंस जिसका अब्जेक्टिव टेस्ट किया जाए कि आपको कितना नंबर तकी तयारी है आपको क्या करना है कि एकापी ले लिजे और कलम ले लिजे और उसमें आप एक से ले करके 48 नंबर तक का कोश्चन लिखिए नंबर डाल दीजे जैसे 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से जो है आप अपना कोश्चन डाल लिजे 48 नमबर तक, अगर आपका अप्सन और देखिए इसमें कोशन और अप्सन दोनों है आपको अगर 1 का अप्सन सही ए लगता है, तो एक दीजेए, 2 का B है तो B दीजे, 3 का C दीजेए 2 का C है, तो C दीजे 4 का D है, तो D दीजे इस तरह से जो है आप एक से 48 तक का नंबर डाल दीजिए और हम आपको कोशन और उसका आप्षन दोनों दे रहे हैं जो आपको सही लगता है वह लिख लीजिएगा तो हम लोग आप सुरू करें आप लोग तैयार हो चुके हैं पहला कोशन है कि इन में से कौन सा उपभोगता उधोग है आपका अपसान है पेट्रो रसायन, लोह इसपात, चीनी उधोग, चितरंजन लोको मोटीव दोस्तों इस सारी कोशन का जो है हम वीडियो के अंत में आपको एंसर देंगे और आप उसे मिलाईएगा तो अब हम लोग सुरू करने है, पहला कोशन तो आपको बता दिये दुसरा कोशन है कि भारतिय अंतर देशिये जल मार्ग प्राधी करण का गठन किस वर्ष किया गया था आपका अपसान है 1986, 1988, 1989, 1985 तिसरा प्रशन है पाई राइट किस प्रकार का खनीज है आपका अपसान है धात्विक और धात्विक परमानू इंधन चौथा प्रशन है 2001 की जन गनना के अनुसार बिहार की नगरिय आवादी है आपका अपसान है 20.5% 15.5% 10.5% 25.5% पाचवा प्रशन है आपका निम्न लिखित में निम्न लिखित ब्यक्तियों में से कौन लोक तंत्र में रंग भेद के बिरोधी नहीं थे आपका अपसान है किंग मार्टिन लूथर महात्मा गांधी ओलंपिक धावक टोमी स्मिथ एवं जोन कार्लोस जेड गुड़ी चटा प्रशन संप्रदाई की राजनीती किस धार्णा पर अधारित है आपकापसान है एक धर्म दुसरे धर्म से स्रेष्ट है बीभिन धर्मों के लोग समान नागरी के रूप में खुसी खुसी साथ रहते हैं एक धर्म के अनुयाई एक समुधाय बनाते हैं एक धार्मिक समुध का प्रभुत्व अन्य सभी धर्मों पर कायम रखने में सासन की सक्ती का प्रयोग नहीं किया जा सकता है सात्वा प्रश्ण है संग सरकार का उदहारन है आपका अप्शन है अमेरिका, चीन, ग्रेट ब्रिटेन, इन में से कोई नहीं आठवा प्रश्ण है भारतिये लोग तंत्र में सत्ता के विरुद जन आक्रोष किस दसक से प्रारम हुआ आपका अप्शन है नववा प्रश्ण है रक्त यवं लोह की नीती का उलंबन किसने किया था आपका अप्शन है विश्मार्क, मेजिनी, हिटलर, विलियम प्रथम दस्वा प्रश्ण है दा हिष्ट्री अप दो लोज अफ वियतनाम किसने लिखा आपका अप्शन है होची मिन, फाउन बोई चाउ, कुवांग त्रिव 11 नमबर का प्रश्ण पुर्ण स्वाराज की मांग का प्रस्थाव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ आपका अप्शन है 1929 लहावर 1931 कराची 1923 कलकता 1937 बिल गाउं बारा नमबर का प्रश्ण काली मरीदा का दूसरा नाम क्या है आपका अप्शन है बलुई मरीदा रेगुर मरीदा लाल मरीदा लेटे राइट मीटी तेरा नमबर का प्रश्ण भारत में 2001 तक कितने प्रतिशत छेतर में वन का विस्तार था आपका अप्शन है 25 प्रतिशत 19.27 प्रतिशत 20 प्रतिशत 20.6 प्रतिशत चौदा नमबर का प्रश्ण सिमेंट उधोग का सबसे प्रमुख कच्चा माल क्या है? आपका अप्शन है ग्रे नाइट, बॉक्साइट, चुना पत्थर, लोह अयास्क पंदरा नमबर का प्रश्ण राजनितिक दलो का गठन सर प्राथम किस देश में हुगा? आपका अप्शन है ब्रिटेन, भारत, फ्रांस, संजुक्तिराज, अमेरिका 16 नमबर का प्रश्ण है किस देश में बहुदलिय ब्यवस्था नहीं है? आपका अप्शन है पाकिस्तान, भारत, बंगलादेश, ब्रिटेन 17 नमबर का प्रश्ण है भारत में योजिना आयोग का गठन किया गया था आपका अप्शन है 15 मार्च 1950 को 15 सितंबर 1950 को 15 अक्टूबर 1951 को इन में से कोई नहीं अठाड़ा नमबर का प्रश्ण है ब्यवस्थाइक बैंको का राष्टरिय करन किया गया आपका अप्शन है 1966 में 1979 में 1975 में 1980 19 नमबर का प्रश्ण है संचार का सबसे लोग प्रिये साधन क्या है आपका अप्शन है सर्जनिक टेलिफोन रेडियो वाकी टौकी मोबाइल फोन विश्वप्रश्ण सविनय अवग्या आंदोलन कब और किस यात्रा से सुरू हुआ आपका अप्शन है 1920 भूज 1930 अहमदाबाद 1930 दान्डी 1937 21 नमबर का प्रशन पूर्ण सुराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधीवेशन में पारित हुआ आपका अप्शन है 1929 लहोर 1931 करांची 1923 कलकत्त 1937 बेलगाउं 22 नमबर का प्रशन राष्टरिये स्वयम सेवक संग की अस्थापना कब और किसने की आपकाप्शन है 1923 गुरु गोल वलकर 1925 हेड गेवार 1926 चितरंजन्दास 1928 लालचंद तेश नमबर का प्रशन बला भाई पटेल को सरदार की उपाधी किस किसान आंदोलन के दवरान दी गई आपकाप्शन है बार्दोली अहमदाबाद खेडा चमपारन 24 नमबर का प्रशन चमपारन विद्रो कब हुआ आपकाप्शन है 1911, 1917, 1918, 1919 25 नम्बर का प्रशन है निमने लिखित में किसे सिमान्त गांधी कहा जाता है आपकाप्शन है खान अबदूलगफार खान सर सयद अहमद खान महात्मा गांधी आगा खान 26 नमबर का प्रशन किस अधिनियम के द्वारा मुसल्मानों को प्रिथक प्रती निधित्व प्रदान किया गया आपका अपसन है 1909, 1919, 1926, 1935 27 नंबर का प्रश्ण किस ने 1920 में तासकंद में भारतिय कम्यूनिस्ट पार्टी का गठन किया आपका अपसन है लाजपत राय, एमेन जोसी, सत्य भक्त, एमेन जोसी ये तो दोनुँ अपसन एक ही है 28 नंबर का प्रश्ण अली मुसालियार ने किस विद्रो का नेत्रित्व किया आपका अपसन है रंपा विद्रो, खोंड विद्रो, संथाल विद्रो, मोपला विद्रो 29 नंबर का प्रश्ण वन सर्ण रक्षन एवं प्रवंधन की दिरिष्टी से वनो को वर्गी कृत किया गया है आपका अपसन है चार वर्गों में, तीन वर्गों में, पांच वर्गों में इन में से कोई नहीं तिस्वा प्रश्ण है 1951 में, 1951 से 1980 तक लगभग कितना वर्ग किलो मीटर वन छेतर क्रिसी भूमी में परिवर्तित हुआ है आपका अपसन है 30,000 वर्ग किलो मीटर, 26,200 वर्ग किलो मीटर, 25,500 वर्ग किलो मीटर 31 नंबर का प्रश्ण सम्विधान की धारा 21 का संबंध है आपका अपसन है वन जीगों तथा प्राकिर्तिक संसाधनों का सनरक्षन मृता सनरक्षन, जल संसाधन, खनीज संपदा सनरक्षन 32 नंबर का प्रश्ण एव ए ओ की वानी की रिपोर्ट के अनुसार 1948 इसवी में विश्व में कितने हेक्टेर भूमी पर वन का विश्थार था आपका अपसन है 6 अरब हेक्टेर, 4 अरब हेक्टेर, 8 अरब हेक्टेर, 5 अरब हेक्टेर 33 नंबर का प्रश्ण प्राकीर्तिक संसाधनों के सनिरक्षन 1968 इसवी में कौन सा कन्वेंशन हुआ था आपका अपसन है अफ्रीकी कन्वेंशन, वेट लेंड्स कन्वेंशन, विश्वापदा कन्वेंशन, इन में से कोई नहीं 34 नंबर का प्रश्ण इन में कौन सा जीव है जो केवल भारत में ही पाया जाता है आपका अपसन है घडियाल, डॉल्फीन, वेल, कच्छुगा 35 नंबर का प्रश्ण भारत का राष्ट्रिय पक्षी कौन सा है आपका अपसन है कबुतर, हंस, मयूर, तोंता 36 नंबर का प्रश्ण मैंग्रव का सबसे अधिक विस्तार है आपका अपसन है अंडमान, निकोवार, दूप, समूव के तटिये भाग में सुन्दरवन में, पच्छमी तटिये प्रदेश में, पुरुवोतर राज्यों में 37 नंबर का प्रश्ण टेक्सोल का उप्योब होता है आपका अपसन है मलेरिया में, एट्स में, कैंसर में, टीवी में 38 नंबर का प्रश्ण चरक का संबंध किस देश से था आपका अपसन है म्यामार से, स्रीलंका से, भारत से, नेपाल से 49 नंबर का प्रश्ण समाजी की विभाजनों को संभालने के संदर्व में इन में कौन सा ब्यान लोकतंत्रिक ब्यवस्था पर लागू नहीं होता आपका अपसन है लोकतंत्र में राजनीतिक प्रतिदवंधिता के चलते समाजी की विभाजनों की छाया राजनीती पर भी पड़ता है लोकतंत्र में विभिन समुदायों के लिए सांति पुर्ण ढंग से अपनी सिकायते जाहिर करना संभाव है लोक तंत्र समाजिक विभाजनों को हल करने का सबसे अच्छा तरीका है लोक तंत्र समाजिक विभाजनों के आधार पर समाज के विखंडन की ओर ले जाता है चालिस नमबर का प्रश्न निमने लिखित तीन बयानों पर विचार करें पहला है आपका जहां समाजिक अंतर एक दुसरे से टकडाते हैं, वहां समाजिक बिभाजन होता है दुसरा अप्शन है, यह संभव हैं एक ब्यक्ति की कई पहचान हो तिसरा अप्शन, सिर्फ भारत जैसे बड़े देशों में ही समाजिक बिभाजन होते हैं इन बयानों में से कौन-कौन से ब्यान सही है औ, ब, और, स, औ, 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 ब, ब, औ, स, सिर्फ, स, एक तालिस नंबर का प्रश्ण संप्रादाई के राजनीती के अर्थ सम्मंधी निम्ने कथनों पर गौर करें संप्रादाई के राजनीती किस पर अधारित है आपका अपसन है एक धर्म दुसरे से स्रेष्ठ है बिभीन धर्मों के लोग समान नागरी के के रूप में खुशी-खुशी साथ रहते हैं एक धर्म के अनुयाई एक समुधाय बनाते हैं एक धार्मिक समुह का प्रभुत्व बाकि सभी धर्मों पर कायम रहने में सासन की सक्ती का प्रयोग नहीं किया जा सकता है 42 नंबर का प्रशन है भारतिय सम्विधान के बारे में इन में कौन सा कथन सही है आपका अपसन है यह धर्म के अधार पर भेद भाव की मनाही करता है यह एक धर्म को राज की यह धर्म बनाता है सभी लोगों को कोई भी धर्म मानने की अजादी देता है किसी धार्मिक समुदाय में सभी नागरीकों को बरावरिक आधिकार देता है 43 नंबर का प्रश्ण निम्नलिखित ब्यक्तियों में कौन लोक तंत्र में रंग भेद के बिरोधी नहीं थे यह कोईशन दुबारा रिपीट हो रहा है इसके पहले भी कोईशन था आपकापसन है किंग मार्टिन लूथर महात्मा गांधी ओलम्पिक धावक टॉमी स्मिथ एवं जॉन कॉलेंस जेड गुड़ी 44 नंबर का प्रश्ण जब हम लेंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय होता है आपका अपसन है इस्त्री और पुरुस के विच जैविक अंतर समाज द्वारा इस्त्रीवों और पुरुसों को दी गई आसमान भुमिकाएं बालक और बलिकाओं की संख्या का अनुपात भारत में यहां औरतों के लिए आरक्षन की विवस्था है आपका अपसन है लोकसभा में, बिधान सभा में, मंतरी मंडल में, पंचायती राज्य संस्था है 46 नमबर का प्रश्ण 1967 तक भारतिये राजनीती में निम्न में किसका वर्चस्वर रहा आपका अपसन है सवर्ण, निम्न जाती, अनुसूचित जाती, इनमें से कोई नहीं 47 नमबर का प्रश्ण समाजिक विभाजन की निम्न में कौन सी अभिव्यक्तिया है आपका अपसन है जाती, धर्म, लिंग, इनमें सभी 48 नमबर का प्रश्ण वर्ण बेवस्था का बेवस्थित स्वरूप है आपका अपसन है ब्रहामन, छत्रिये, वैश ब्रहामन, छत्रिये, वैश, शुद्र दोस्तों यह हुआ आपका 48 तक का प्रश्ण और आप लोग इसका एंसर तो लिख चिको हैंगे अब हम इसका एंसर बोल रहे हैं और आप लोग उसको मिलाईए कि आपका कितना एंसर सही है चलिए तयार हो जाईए अब हम एंसर दे रहे हैं चलिए एंसर मिलाईए 1 का C, 2 का A, 3 का A, 4 का C, 5 का D, 6 का A, 7 का A, 8 का B, 9 का A, 10 का B, 11 का A, 12 का B, 13 का B, 14 का C, 15 का A, 16 का D, 17 का A, 18 का B, 19 का D, 20 का C, 21 का A, 22 का B, 23 का A, 24 का A, 25 का A, 26 का A, 27 का D, 28 का D, 29 का B, 30 का B, 31 का A, 32 का B, 33 का A, 34 का A, 35 का C, 36 का B, 37 का C, 38 का C, 49 का D, 40 का B, 41 का A, 42 का A, 43 का D, 44 का D, 45 का D, 46 का A, 47 का D, 48 का D. अब आप लोग अपना नमबर को गिन लिजिए, और कमेंट के द्वारा आप लोग बताईए कि आपका कितना नमबर आ गया है, हम आपके कमेंट का इंतिजार करेंगे, अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भाज़!